दोस्तों स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal और शुरुआत करें AnmolsFavouriteStock की। देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपना अप्रैल मंथ का दिखाना चाहता हूं प्रॉफिट लॉस, ताकि लोगों को मोटिवेशन मिले। काफ़ी लोग कहते हैं कि खुद ट्रेड नहीं करते, सिखाते हैं यूट्यूब पे, ऐसा नहीं है, खुद ट्रेड करते हैं, रेगुलर ट्रेड करते हैं। जो ट्रेड लिए गए वो आप यहाँ देख सकते हैं। और realised profit loss thirty nine thousand, net realised अगर आप देखेंगे थर्टी सिक्स के अप्रॉक्स मान सकते हैं। चार्जेस लग गए हैं तीन हज़ार रुपये के आसपास। और ये देखिए, ये फर्स्ट पेज, सेकंड पेज आपने देख ही लिया, किन किन स्टॉक पे कितने पे ख़रीदा, कितने पे बेचा, सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है। और ख़ास बात ये कि सारे ट्रेड इंट्राडे के ट्रेड है, कोई लेवरेज नहीं ली गई है, जितना एक्चुअल मनी था उसी एक्चुअल मनी के ऊपर ट्रेड लिया गया है। और एक दिन में एक से ज़्यादा ट्रेड बहुत ही मुश्किल मिलेंगे, बहुत ही रेयर होगा कि दो या तीन ट्रेड गए होंगे एक दिन में। ज़्यादातर मेरे एक ही ट्रेड रहता है और कभी-कभार अगर अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही तो वो ट्रेड भी मिस हो जाता है, उस दिन हम ट्रेड नहीं लेते। अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कोई स्टॉक लग रहा है कि भाग सकता है आज के दिन, तो ही ट्रेड लिया जाता है, अदरवाइज़ नहीं लिया जाता। तो ये देखिए, ये पूरा आपको यहाँ दिखाई दे रहा है ताकि आपको ये लगे कि हम भी ट्रेड लेते हैं तभी आपको सिखा रहे हैं, कोई फेक चीज़ नहीं है। और काफ़ी दिन बाद, जैसे कि आपको पता है कि कोरोना वायरस हो गया था मेरी फैमिली के अंदर, मेरी वाइफ क्रिटिकल हो गई थी, काफ़ी टाइम हम हॉस्पिटल में थे, बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन से बाहर आई वो। और प्लस मुझे भी थोड़े बहुत सिम्टम्स चल रहे हैं इस टाइम, लेकिन हाँ पहले से बहुत ज़्यादा रिलैक्स है। अगर अभी मैं बात करूं तो कल से मैंने ट्रेड लेना शुरू करा। कल मैंने एक पॉलीप्लेक्स का ट्रेड लिया था जिसमें छः हज़ार के आसपास प्रॉफिट आया। आज भी मैंने एक ट्रेड लिया है जिसके ऊपर दस हज़ार रुपये का अप्रॉक्स मैंने प्रॉफिट गेन करा। बड़ा मज़ा आया, इतने दिन बाद जब ट्रेड करते ना, बस भरे हुए थे कि ट्रेड लेना है और मज़ा आ गया ट्रेड लेके। तो ये दोस्तों आज का ट्रेड है। अब आप देखेंगे ये सीएनसी पे लिया हुआ है ट्रेड। मैं लेता सीएनसी पे ट्रेड हूँ क्योंकि मुझे लेवरेज नहीं चाहिए, मुझे एमआईएस पे ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं सीएनसी पे ट्रेड डालता हूँ, सीएनसी पे स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ एक ही दिन के अंदर। इंट्राडे का ट्रेड होता है, ज़्यादातर 95% से ज़्यादा ट्रेड मेरे इंट्राडे में स्क्वायर ऑफ हो जाते हैं। मैं रखता नहीं क्योंकि मार्केट में पैनिक बना हुआ है, कभी भी मार्केट ऊपर नीचे हो सकती है, तो इस वजह से आ, मैं ज़्यादा पैनिक मैं ज़्यादा हार्म नहीं करूँगा पोर्टफोलियो को, क्योंकि मुझे पता है कि शायद अगले दिन जब मार्केट ओपन हो तो वो नुकसान में हो सकता है। तो जब भी मार्केट में इस तरीके के पैनिक बने होते हैं तो इंट्राडे करना ज़्यादा सेफ मुझे लगता है। चलिए अब स्टॉक की बात कर लेते हैं। AnmolsFavouriteStock के अंदर कौन सा स्टॉक मैंने आज चूज़ करा है। देखिए, पहला स्टॉक ऐसा है जो अच्छी फंडामेंटल कंपनी है, दूसरा एक स्टॉक ऐसा है जिसका फंडामेंटल बहुत ख़राब है लेकिन टेक्निकल कुछ कहने की कोशिश कर रहा है, तो दोनों को समझ लेते हैं। देखिए, पहला स्टॉक जो यहाँ पर मैंने चुना है वो है marico. देखिए, marico की बात करें, एक अच्छी फंडामेंटल कंपनी है। जो लोग इस कंपनी को नहीं जानते मैं आपको एक बार टिकट ट्रिप टिकट टिप पे लेकर के चलता हूँ, ज़रा आप कंपनी के ना आप प्रोडक्ट्स देखिएगा। देखिए Parachute hair oil, coconut oil famous है, सफोला का जो कुकिंग ऑयल है फेमस है, लिवोन है, वाटर स्क्रैच है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम यूज़ करते हैं marico की, बहुत सारे साबुन, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम यूज़ करते हैं। तो बहुत लोग जो नहीं जानते वो इसको देख सकते हैं। फंडामेंटल कंपनी का अच्छा है, बहुत अमेजिंग नहीं कह सकते, लेकिन हाँ अच्छा फंडामेंटल है कंपनी का। और भारी भरकम कंपनी है। भारी भरकम कंपनी का मतलब ये होता है कि आ, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इनके, बहुत अच्छी सेल है, बहुत ज़्यादा रिवेन्यू आता है, तो भारी भरकम कंपनी है। तो इस कंपनी के अंदर देखिए क्या हो रहा है। अगर वन वीक का अगर आप देखेंगे तो एक बहुत ही बढ़िया एक कैंडल बनी है और ये कैंडल कुछ कहने की कोशिश कर रही है। अगर आप इस कैंडल को देख रहे हैं, अब इस कैंडल में हम ये देखेंगे कि क्या टारगेट बन सकते हैं। टारगेट पहचानने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा क्या हो रहा है इसके अंदर कि एक बड़ी मूवमेंट की हम बात कर रहे हैं कि एक बड़ी मूवमेंट इसके अंदर अभी बन सकती है। तो यहाँ पर अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाए तो उससे हमें एक अंदाज़ा मिलेगा। जब भी हम ऊपर के लेवल देखने की कोशिश करते हैं तो हम ऊपर से लेकर जो नीचे की करेक्शन होती है वहाँ पर हम लगाते हैं। तो ये देखिए करेक्शन थी, ये देखिए एक आपको ये दिख रहा है आ, उल्टा जो हम कहते हैं head and shoulder pattern, inverted head and shoulder pattern, वो हमें दिख रहा है। तो यहाँ पर हम एक बार लगा लेते हैं इसको और देखते हैं कि क्या दिख रहा है। अब दोस्तों यहाँ लग गया देखिए फिबोनाची। जब हमने यहाँ फिबोनाची लगा दिया है तो यहाँ पर आपको एक लेवल दिख रहा है, एक लेवल जो यहाँ पर दिख रहा है जो बहुत ही रिसेंटली मिल सकता है, बहुत जल्दी मिल सकता है, एक हफ्ते के अंदर ही टारगेट आ सकते हैं। लेवल है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, आप ये देखिए 502.7, मैं राउंड फिगर में 500 कर रहा हूँ। 500 रुपीज़ तक के लेवल इसमें एक हफ्ते के अंदर आ सकते हैं। लगभग चालीस रुपये और ऊपर ये स्टॉक जा सकता है, आठ नौ परसेंट की और इसके अंदर मूवमेंट बन सकती है। अब इसके अंदर अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस के लिए आपको एक बार टाइम फ्रेम को कम करना पड़ेगा, क्योंकि वन वीक के अंदर तो एक कैंडल ही लेनी पड़ेगी। तो हम इसको वन डे का करते हैं और ज़रा समझते हैं कि कितना यहाँ पर बन सकता है स्टॉप लॉस। तो स्टॉप लॉस अगर हम देखें तो हमारी एक रिसेंटली आज की कैंडल है और नीचे एक इसके अंदर क्या बना है, एक शेडो बनी है। अब इस शेडो को ही आप अपना एक स्टॉप लॉस बना सकते हैं। ये देखिए, ये नीचे, ये जो नीचे का लेवल है ये आपका एक स्टॉप लॉस बन सकता है और ये लेवल लगभग लगभग अप्रॉक्स आ रहा है चार सौ पचपन रुपये, नहीं माफ़ी चाहूँगा, चार सौ पैंतालीस रुपये, चार सौ पैंतालीस रुपये का इसमें एक स्टॉप लॉस बनता है जिसे आप वॉच कर सकते हैं। फिलहाल स्टॉक चल रहा है फोर सिक्स थ्री पर और अभी हमने बात करी फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक के लेवल्स इस स्टॉक में मिल सकते हैं बहुत ही जल्दी। हो सकता है दो या तीन दिन में मिल जाए, अदरवाइज एक हफ्ता और, ये हफ्ते की कैंडल खत्म होने के बाद अगले हफ्ते की जो कैंडल आएगी उसके अंदर ये लेवल आ सकते हैं। तो इस स्टॉक को आप वॉच करिए। हालांकि मूवमेंट बहुत ज़्यादा नहीं है, सात आठ परसेंट की मूवमेंट मिल सकती है, लेकिन ये फंडामेंटली बढ़ गया स्टॉक है, हैवी वेट कंपनी है, इस वजह से इसके अंदर टारगेट्स कम है। सेकंड स्टॉक मैं आपको बताना चाहूँगा जिसका टेक्निकली मतलब डबल हो सकता है, टेक्निकली ऐसा लग रहा है कि डबल हो सकता है। स्टॉक है Tata steel BSL. Tata steel BSL, ध्यान रखिए हम बात कर रहे हैं टाटा स्टील नहीं, सिर्फ Tata Steel BSL की बात कर रहे हैं। तो जब Tata Steel BSL की बात करेंगे, इसका चार्ट देखिए कितना खूबसूरत आपको दिखाई दे रहा है। अभी रिसेंटली ही कुछ ही दिनों की अगर हम बात करें तो ये फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पर था और वहां से ऑलमोस्ट ये डबल हो गया है कुछ ही दिनों की बात करें। आ, ये शायद वो दिन है जब मैंने अपनी वाइफ को एडमिट कराया था, उसी टाइम इसने एक breakout दिया था। शायद उस टाइम मैं मार्केट को अगर ट्रैक कर रहा होता तो ये स्टॉक मैं उस टाइम आपको ज़रूर लेकर के आता, लेकिन उस टाइम मैं मार्केट को ट्रैक नहीं कर रहा था। तो साठ पैंसठ रुपए के आसपास एक breakout आया था बहुत ज़बरदस्त, उसके बाद ये भागता हुआ चला गया, लेकिन अभी भी इसके अंदर बहुत दम दिखता है। अगर हम इसको वन वीक का टाइम फ्रेम करें तो वन वीक के टाइम के टाइम फ्रेम के बाद आपको समझ में आएगा कि ये स्टॉक क्या कर सकता है। दो सेकंड दीजिए, चार्ट खुल जाए अच्छे से। अब दोस्तों यहाँ पर ऑल ओवर मैंने चार्ट इसका खोल दिया है, वन मंथ का चार्ट। इसका फंडामेंटल बहुत ख़राब है, फंडामेंटल की बात करना ही बेकार है, अभी बात कर ही नहीं सकते। लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर एक स्विंग बना था, देखिए ये वाला एक स्विंग बना है और यहाँ पर देखिए आप इसको डबल बॉटम कह सकते हैं क्योंकि ये इसके ऊपर आ गया है, बिल्कुल ये हाई पॉइंट के आसपास आ गया है। और ये एक पहला बॉटम है, दूसरा बॉटम ये है, तो डबल बॉटम पैटर्न फॉर्म्ड हो रहा है। जैसे ही इसका बीच का ये जो नेक लाइन है ये ब्रेक होती है, नेक लाइन ब्रेक होते ही एक अच्छी मूवमेंट इसके अंदर मिल सकती है। जितना बड़ा यहाँ पर डेप्थ यहाँ पर दिख रहा है, देखिए डेप्थ कितना दिख रहा है यहाँ पर। अगर मैं बात करूँ लगभग लगभग ये डेप्थ है सिक्सटी रुपीज़ के आसपास, तो सिक्सटी रुपीज़ और ऊपर जा सकता है, यानी वन सिक्सटी रुपीज़ के आसपास के लेवल्स इसमें मिल सकते हैं। लेकिन अभी फिबोनाची लगाएंगे, फिबोनाची लगाकर देखेंगे कि कहाँ तक के लेवल इसमें मिल सकते हैं। तो ये आपको टेक्निकल दिख रहा है, जो यहाँ पर पैटर्न बन रहा है, पैटर्न आपको बता दिया है, डबल बॉटम पैटर्न है। लेकिन अगर हम यहाँ पर इसके अंदर फिबोनाची लगाते हैं तो फिबोनाची क्या कहता है ज़रा देखते हैं। देखिए फिबोनाची के लिए यहाँ क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा नीचे खींचना पड़ेगा। एक्चुअली क्या है कि मैं इस टाइम ना माउस यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं पैड यूज़ कर रहा हूँ। तो जब भी पैड यूज़ करते हैं तो पैड में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है।
तो वन सेकेंड, ये देखिए, ये हमने लगा दिया है फिबोनाची। मुझे बड़ा पसंद है पर्सनली फिबोनाची, बहुत अच्छे लेवल्स मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ लेवल्स आ गए हैं। तो 160 का भी एक लेवल दिया था, लेकिन अब हमें एक लेवल और मिल गया है जो है 132 का। तो 132 तक भी ये स्टॉक जा सकता है, 132 तक भी आप इसको वॉच करिए। और 132 अगर क्रॉस करता है तो मुझे जो सेकंड इसका लेवल लगता है वो लगता है ये वाला जो है दो सौ पच्चीस रुपये, दो सौ पच्चीस रुपये के आसपास का एक सेकंड टारगेट के लिए इस स्टॉक को वॉच करिए। बहुत तगड़े फंडामेंटल नहीं है, लेकिन टेक्निकल इतना गजब का है कि जिस रफ्तार से गिरा है ये उसी रफ्तार से ऊपर जा सकता है, जिस हिसाब से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। वॉल्यूम अगर आप देखेंगे भयंकर वॉल्यूम है, इतने ज़बरदस्त वॉल्यूम जो आज तक इस स्टॉक में नहीं आए, पिछले 10-20 सालों में नहीं आए, लेकिन अब इसके अंदर बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम आ रहे हैं और ऐसा लगता है एक अच्छी रैली इसके अंदर अभी बन सकती है। स्टॉप लॉस की बात करेंगे, देखिए स्टॉप लॉस क्या हो सकता है। स्टॉप लॉस इसके ऊपर बताना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि दस, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट डेली की वॉलेटिलिटी है इस स्टॉक की। मैं कोई भी स्टॉप लॉस बताऊंगा वो बहुत बड़ा लगेगा, अगर वो हिट होता है तो नुकसान ज़्यादा होगा। तो इसमें क्या है कि बहुत छोटा सा अमाउंट लगाकर देखा जा सकता है, डेमो ट्रेडिंग की जा सकती है। पहली बात तो रियल ट्रेडिंग के लिए मैं कोई वीडियो बना ही नहीं रहा, सिर्फ technical analysis सिखाने के लिए है, तो सिर्फ वॉच करना है आपको। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आपको डेमो ट्रेडिंग के लिए भी अगर वॉच करना है तो एक छोटा सा अमाउंट लगा करके धीरे धीरे उस अमाउंट को बढ़ाते चले जाइए जैसे जैसे स्टॉक ऊपर जाता है। और इसमें सबसे बढ़िया ये रहता है कि मंथली जो कैंडल है उसके बॉटम पे स्टॉप लॉस लगाते चले जाए। मंथली कैंडल के बॉटम पे जैसे कैंडल बन जाए उसका बॉटम पे स्टॉप लॉस ले ट्रेल करते चले जाए और पूरा पूरी रैली को कैप्चर करने की कोशिश करे, जैसे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हुआ। अब यहाँ तक जैसा चल रहा है उम्मीद करते हैं वैसे ही चलता रहेगा ऊपर भी, और अगर वो चलता है तो इसमें एक बड़ी रैली मिल सकती है, एक बड़ी रैली को आप कैप्चर कर सकते हैं। तो ये दो AnmolsFavouriteStock है, Marico, Tata Steel BSL, दोनों स्टॉक को वॉच करिए। Tata Steel BSL बहुत तेज़ी से बहुत बड़े टारगेट दे सकता है, डबल भी हो सकता है। और marico की जो हमने बात करी वो 7-8% की एक मूवमेंट एक हफ्ते के अंदर दे सकता है। इनको वॉच करिए, देखिए क्या रहता है आने वाले समय में। मैं जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।